ग्वालेर पुलिस में संसनी केज गणेश शर्मा हध्यकांट का खुलासा कर दिया है। आरोपी दोस्त ने ही गणेश के सीने पर छूरी से हैवानियत की साथ एक दर्जन बार वार कर मौत की खाट उतार दिया है। वारदात की बाद आरोपी महरास्ट में फरारी काट रहा थ आरोपी आदतन अपरादी बताया जो रहा है और पुलिस ने आरोपी को इंदोर से गिरफतार कर लिया है। एसपी ने बताया कि हत्या वाली रात आरोपी मृतक के साथ कलाली पर बैठ कर शराब पी रहा था। दोनों के बीच किसी बात पर वहस हुई और मृतक ने आरोपी से अबशब्द कह दी जिससे वो आकरोशित हो गया और जैसे ही गनेश शर्मा हौकर से जोन में पहुंचा आरोपी ने चाकू से उस पर कई हमले किये और भाग गया गटना के बाद आरोपी पूरे भाग गया था फिर वहां से इंदौर आ गया पुलिस लगातार नज़र रखे होई थी और उसे इंदौर से ग्रफतार कर लिया आरोपी पहले भी हत्या के आरोप में जेल जा चुका क्या सुना हूं आपकान अभी ये किसके लिए आय ओए है क्या नाम था जा जी क्या हुआ था क्या पर हुआ है हुआ है कहां पर हुआ ये पॉनसी पॉशन के लाय क्लाय कर लोल किस पीज़े भी गटना होगी तो बिदा आप पो सुछना कब लगी जूसरा लगी किसे किस बादे हमसे सुछरा है कहां रहते हैं यह रहते हैं यह रहते हैं इनके कोई शादी हो गए रहा है इनके बड़े भाई हैं इनकी साधी नहीं की काम करते हैं जैसा आपको वेदित है इस मेने की एक और दो तारिक को ग्वालिया शेहर में एक गट्टे चार-पांच मैडर्स हुए थे और पुलिस ने लगातार लगके सभी मामलों को ट्रेस कर लिया इसमें मुरार थाना चेत्र चंतर का तेक तारिक को एक गणेश शर्मा नामक युवक की लाश हुकर्स जोन में मिली थी ठेले की उपर जिसके शरीर पे चाकूओं के कई घाव थे और बड़ा चुनाथी पूर्ण ये मरिडर था इसमें ये ब्लाइंड मरिडर था अग्याथ हत्या का प्रिक्रण था ज जोकि पूर्ण में भी हत्या क्या आरोफ में जेल जा चुका है और उसने अपना आरुफ सूकार किया है और इसके पीछे क्या कारण उसने जे बताया है कि गटना दिनांग की रात में ये लोग कलारी के पास बैटके शराप पी रहे घाए और और जगड़ा चलता रहा और बाद में जब यह होकर्स जोन में आया तो इसने एक चाखू से उसके शरीर पे लगातार वार किये और उसकी मृत्यू करने के बाद जो आरोपी था यह है पूरे निकल गिया था और पूरे से इंदौर आ गिया था हमारी टीम को इसके क्लू मिले थे और लगातार प्रियूक्त जो हतियार है वो भी जब्त कर लिया गया है और इसको अब मानी नियाले के समक्ष पेश किया जाएगा तो यह जो हमारी कुछ हत्या के प्रकण जो इस महा के आरम में हुए थे यह लगभग पूरे ही सुल्जा लिये गया है अब इसमें कोई भी अज्यात प्र विदा के लिपो